रेल्वे गेट मेन को सब्ता में अब मिलेंगे दो विश्राम जया दोतो बता दे रेल्वे में काम करने वाले गेट मेन को अब सब्ता में एक जगा दो रेश्ट मिलेगा करमचारियों पर इसको लेकर नियम एक मही से लागू कर दिया जाएगा All India Railway Track Maintenance Union कई साल से पुरानी मांग को railway board के सामने रखा था दोस्तो आपको बतादे ट्रेक जो गेट मैन होते हैं दोस्तो वो बारा घंटे की डूटी करते हैं अब उनको आठ घंटे की डूटी करने परे गया और सब्ता में दो दिन का रेस्ट भी मिलेगा आपको बतादे उच अधिकारियों के साथ एक बैठक हुई थे दोस्तो इसी को लेकर इसका फैसला दिया गया लगातार बहुत दिन से जो यूनियन है वो इसके लिए लगातार प्रोटेस्ट कर रहे थे तो रेल्वे अधिकारियों ने इसका मान मान लिया गया है आपको बता दे कि 9 अप्रेल को यूनियन की सभी 9 मांगों को लेकर रेलवे अधिकारियों और यूनियन के पताधिकारियों से बारता हुई और उसके बाद ब्रोदरा हाउस से उपस्तित हुए उप मुख, समागरी परवंधक संदीप कुमार एबं मुख ट्रेक अव्यनता के अलाबा रेलवे बोर्ड के सभी निरनायक अधिकारियों विचार विमर्ज के बाद तै हुआ की समागरी समंधिक काज में पूरी सिस्टम का केंद्री करन किया जा चुका है और जल्द से जल्द पूरे भारत में सभी फाटक वालों को सब्ता में एक साथ दो बिशराम सहीत सभी सेफ्टी गियर की आपूरती की जाएगी एक महिना एक मही से सारे नियम लागू कर दिये जाएगे आपको बता दे ट्रेक में के बकाय सभी सुरच्छा की चीजों का भी लाब समय पर दे दिया जाएगा और उनियन पदाधिकारियों ने बताया कि पिछले कई सालों से पट्री और फाटकों पर काम करने वाले करमचारियों की कई मांगों को लेकर संघर्ष चल रहा था और इन सभी मांगों को ट्रेक मैन को सुरच्छा समंदिस उपकरनों जैसे बिंटर जैकेट, रेन कोट, हेलमेट, सुरच्छा जूते, ट्राइक कलर, सब्ता में दो बार करनों को मिल जाएंगे, तो आपको ट्रेक मसीन दिखा पा रहे हैं दोस्तों, तो इस तरह से जो राद में भी काम करते हैं, गेट मैन, उनके लिए भी काफी सहुलेत हो जाएगा, तो इस तरह से रेलवे गेट मैन को सब्ता में अब दो दिन भी मिलेगा, और बारा घंटे क जगा पर आठ घंटा ही काम करना परेगा, इस तरह से आपको पता दे, तीन सिफ्ट में काम होगा, आप या चोविस घंटा क्यों की रेलवे चोब सो घंटा चलती है, तो इस तो इस आप आपको पता होगा, मेरे चनल को लाइक करिए, शेर करिए, और ज़्याद सब्सक्रा करिए, ताकि ये रेलवे गेटमैन भाईयों को भी ये बात पता चल सके,